भारत के आंध्र प्रदेश में स्थित तिरुमला मंदिर के दर्शन के लिए लोग दूर दूर से आते हैं। मंदिर में इतनी भीड़ रहती है कि श्रद्धालुओं को घंटों कतारों में खड़े रहकर इंतजार करना पड़ता है। कई बार भीड़ इतनी बेकाबू हो जाती है कि भीड़ को काबू करने के लिए पुलिस को भी वहां पर तैनात करना पड़ता है। लेकिन कई बार पुलिस वाले भीड़ को काबू करने के लिए लोगों के साथ अभद्र व्यवहार भी करते हैं। हम आपको आज ऐसी ही खबर से रूबरू कराने जा रहे हैं। दरअसल तिरुमाला मंदिर का एक वीडियो फेसबुक पर वायरल हो रहा है, जिसमें एक पुलिस वाला भीड़ को काबू करने के बजाय लोगों के साथ अभद्र व्यवहार करता नजर आ रहा है। हम आपको उसी पुलिस वाले के बारे में बता रहे हैं और दिखा रहे हैं। आप देख सकते हैं किस तरह ये पुलिस वाला लोगों को धक्का दे रहा है, किस तरह पुलिस वाले ने वहां पर खड़े एक व्यक्ति के गर्दन में हाथ लगाकर उसे आगे धकेल रहा है। पुलिस वाला अपनी गुंडागर्दी यही नहीं रोकता है। अब आगे देखिए, पुलिस वाले ने महिलाओं के साथ भी पुरुषों के बराबर एक सा व्यवहार किया। उसने एक महिला को धक्का दिया जिसमें वो महिला गिर गई। आप देख सकते हैं कि एक महिला के कमर में हाथ लगाकर पुलिस वाले ने उसे आगे धकेल रहा है, जिसके बाद महिला ने इस पर आपत्ति जताई और पुलिस वाले से उसकी बहस शुरू हो गई, जिसके बाद पुलिस वाला लोगों के आक्रोश को देखकर पीछे हट रहा है। आपको बता दें कि इस वीडियो को अब तक फेसबुक पर सात लाख तैंतीस हजार आठ सौ तिरासी लोग देख चुके हैं और कितनों ने इसे शेयर किया है। इस वीडियो को देखने के बाद पुलिस वालों की गुंडागर्दी और अभद्र व्यवहार साफ-साफ दिख रहा है। सवाल यह है कि ये किस तरह की गुंडागर्दी है। पुलिस वालों की आखिर इस तरीके से महिलाओं को धक्का देना, उनके कमर में हाथ लगाना, लोगों के गर्दन में हाथ लगाकर उनको धक्का देना कहां तक ठीक है। पुलिस वाले के अभद्र व्यवहार को देखकर आंध्र प्रदेश की पुलिस प्रशासन पर सवाल खड़े हो रहे हैं कि, कि आखिर उन्होंने महिलाओं की भीड़ को कंट्रोल करने के लिए लेडी पुलिस का व्यवस्था क्यों नहीं किया। सवाल कई हैं जिसका जवाब आंध्र प्रदेश पुलिस को देना होगा।